नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Yah Kaise चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताऊंगा जैसे आपके मोबाइल में android system webview update का ऑप्शन आ रहा है, आप लोग जैसे अपडेट कर रहे हैं नहीं हो रहा। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ, जैसे यहाँ सी ऑल पे क्लिक करता हूँ दोस्तों, यहाँ पे देखें android system webview, जैसे यहाँ अपडेट वाले पे क्लिक करते हैं दूसरे से अपडेट नहीं हो रहा, तो आप लोग इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं और इसे कैसे अपडेट कर सकते हैं, चलिए बता देता हूँ। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे कहना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए जिससे मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हमें प्ले स्टोर पर क्लिक करना है। दोस्तों मैं यहाँ प्ले स्टोर पर क्लिक करता हूँ, प्ले स्टोर ओपन हो गया है। यहाँ पे देखिए सर्च और प्रोफाइल फोटो शो करा, हमें यहाँ प्रोफाइल वाले पे क्लिक करना है और यहाँ पे मेरी जीमेल आईडी शो कर रही है, गूगल अकाउंट, और इसके नीचे देखो हम शो करा मैनेज ऐप्स एंड डिवाइस, हमें यहाँ पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे अपडेट ऑल सी डिटेल्स, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मेरे मोबाइल में यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन आ रहा है। दोस्तों यहाँ पे देखिए इतनी सारी एप्लीकेशन अपडेट के लिए मांग रहा है। जैसे मैं यहाँ देखिए android system webview यहाँ पे क्लिक करता हूँ, जैसे मैं यहाँ देखिए अपडेट वाले पे क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे देखिए पेंडिंग हो रहा और यहाँ पे देखिए ये एप्लीकेशन अपडेट नहीं हो रहा। कभी-कभी ये होता है पेंडिंग भी नहीं दिखाता है, ये बैक आ जाता है। दोस्तों से आप लोग इसे अपडेट कर रहे हैं नहीं कर पा रहे हैं तो कैसे कर सकते हैं, चलिए बता देता हूँ। दोस्तों इसके लिए सबसे पहले हमें अपने मोबाइल में ये चेक कर लेना होगा कि हमारे मोबाइल में नेटवर्क है कि नहीं और आपके मोबाइल में इंटरनेट चल रहा है कि नहीं चल रहा। दोस्तों इससे आपके मोबाइल में देखिए डाटा नेटवर्क ऑन है तो आपको यहाँ एयरप्लेन मोड को एक बार क्लिक करना होगा, ऑन करना होगा, फिर ऑफ कर देना है, फिर यहाँ से बैक आना होगा। दोस्तों फिर आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स पे क्लिक करना है। फिर ऐसा पेज ओपन हुआ, यहाँ पे देखिए settings, sub setting option, wifi, dual SIM and mobile network. दोस्तों हमें स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ पे देखिए हम शो रहा application and permission, Google account and sync. दोस्तों हमें यहाँ एप्लीकेशन एंड परमिशन यहाँ पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे app manager, permission management, app clone, system app setting. दोस्तों हमें यहाँ ऐप मैनेजर यहाँ पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे मेरे मोबाइल की सभी एप्लीकेशन शो कर रही हैं। दोस्तों सबसे पहले हमें यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करना होगा और यहाँ शो सिस्टम यहाँ पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं काफ़ी सारे ऑप्शन शो कर रहे हैं और यहाँ पे शो कर रहा है android system webview, हमें यहाँ पे क्लिक करना होगा और यहाँ force stop, disable, internal storage, notification, permission, open by default. दोस्तों यहाँ पे देखिए काफ़ी सारे ऑप्शन शो कर रहे हैं। दोस्तों आपको यहाँ इंटरनल स्टोरेज यहाँ पे क्लिक करना होगा और क्लियर डाटा, क्लियर कैचे दोनों को आपको क्लियर कर लेना है। फिर यहाँ से बैक आ जाना है और बैक आना है। दोस्तों फिर आपको यहाँ फिर ऐप मैनेजर यहाँ पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे हमें स्क्रॉल करके नीचे आना है और नीचे आना है।
दोस्तों आपको यहाँ पे देखे देख लेना है गूगल प्ले स्टोर, यहाँ पे देखे शो करा, हमें यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे force stop, disable, internal storage, notification, permission, open by default. दोस्तों हमें यहाँ इंटरनल स्टोरेज यहाँ पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे भी क्लियर डाटा, क्लियर कैचे दोनों को आपको क्लियर करना होगा। फिर यहाँ से बैक आना है। दोस्तों फिर आपको अपने मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कर देना है। फिर आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है। फिर यहाँ जैसे प्ले स्टोर पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे देखिए प्ले स्टोर ओपन हो रहा। दोस्तों प्ले स्टोर ओपन हो गया है। फिर हमें यहाँ प्रोफाइल वाले पे क्लिक करना है। फिर यहाँ माई ऐप्स एंड गेम यहाँ पे क्लिक करता हूँ। दोस्तों फिर हमें यहाँ Android system webview उसको देखिए सर्च कर लेना है। यहाँ नीचे आना है और नीचे आना है। दोस्तों यहाँ पे देखिए शो कर रहा है, यहाँ पे क्लिक करता हूँ Android system webview, हमें यहाँ अपडेट वाले पे क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे देखें अपडेटिंग स्टार्ट हो गई है। दोस्तों इसी तरह आप लोग बहुत आसानी से अपने मोबाइल में Android system webview को अपडेट कर सकते हैं।
दोस्तों यह मेरी जानकारी आपको कैसी लगी लाइक कमेंट करके जो बताइए। दोस्तों अगर आपको और कोई जानकारी चाहिए कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं जरूर रिप्लाई दूंगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय।